Hello everyone, good evening, this is Vikas here. तो हाँ, एक बहुत सारे डाउट हैं आप लोगों के कि MCOK TEST में मार्क्स कम आ रहे हैं, बहुत कम मार्क्स आते हैं, आप मतलब दोस्त यार से कम आ जाते हैं, फिर कहीं रूममेट से, कहीं दोस्तों से, कभी अचानक से बढ़ जाते, कभी अचानक से घट जाते। तो आज इसी पे हम एनालिसिस करेंगे MCOK TEST MARKS की। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ हैं, आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा MCOK TEST से रिलेटेड और मार्क्स से रिलेटेड। आप कभी दोबारा फिर सोचोगे भी नहीं मॉक के बारे में, MCOK TEST के मार्क्स के बारे में, चाहे वो आप अभ्यास दे के आओ, कुछ भी दे के आओ, आपको फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो एक RIALITY CHECK है, अ, MCOK TEST के मार्क्स के। हम इन सब बातों पे बात करेंगे कि हाउ मेनी MCOK TEST आपको अटेम्प्ट करने चाहिए, कोई 200 कह रहा है, कोई 100 कह रहा है, उस पर भी बात करेंगे। लिंकेजेस देखेंगे यूपीएससी से कैसा है, कैसे सवाल आते हैं, क्योंकि, अ, आप लोगों को पता है मैंने लास्ट 10 ईयर्स के PYQs बहुत बारी किए हैं, बहुत सारे लोग आप 2-3 साल से जुड़े भी थे जहाँ मैं पहले काम करता था। तो हम सारी बात उस पर करेंगे। फिर हम देखेंगे कि मार्क्स इन MCOK TEST जो सबसे बड़ा इशूज़ है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो सबसे पहले आप लोगों से, अ, रिक्वेस्ट है कि, अ, वीडियोस में अगर कोई भी इश्यूज़ हैं MCOK TEST से रिलेटेड या मार्क्स का या जो भी है, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बोलिए, और अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, इसलिए क्योंकि मुझे यूट्यूब अपना रिवाइव करना है, क्योंकि एक साल से, अ, पड़ा हुआ है ठंडे बस्ते में, तो इसीलिए कह रहा हूँ ना कि ऐसे सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए। तो मैं रियलिटी में बता देता हूँ आप लोगों से, ताकि आप लोग ऐसे जज मत करो। ओके, तो सबसे पहले आपको समझना होगा कि यूपीएससी, अ, के जो क्वेश्चंस पैटर्न होते हैं वो कैसे होते हैं और MCOK TEST क्या होता है और यूपीएससी के पैटर्न क्या होते हैं। सबसे पहली चीज़ आपको डिफ्रेंशिएट करना है अगर आप MCOK TEST दे रहे हो कि यूपीएससी और MCOK TEST दोनों अलग-अलग चीज़ हैं। MCOK TEST जो आप देते हो, जितनी भी चीज़ें आप पढ़ते हो, स्पेक्ट्रम पढ़ते हो, लक्ष्मीकांत पढ़ते हो, आप एन सी आर टीज़ पढ़ते हो, जितनी भी चीज़ें पढ़ते हो ना, MCOK TEST के क्वेश्चंस यहाँ से बनते हैं। स्पेक्ट्रम आपने पढ़ा, आपके MCOK TEST देके आए सेक्शनल, वहाँ आपको सारे क्वेश्चन मिल गए। लक्ष्मीकांत पढ़ा, MCOK TEST देके आए, ऑलमोस्ट सारे मिल गए। तो ये सारी चीज़ें जो बनती है ना MCOK TEST में, ये कहाँ से बनती है? जो हम रेगुलर रिसोर्स में पढ़ते हैं, आपकी क्लासेस, आपके लक्ष्मीकांत, सारी चीज़ें। लेकिन, लेकिन एक चीज़ यहाँ नोट करने वाले कि यूपीएससी में 100 क्वेश्चंस आते हैं और 100 में से 30 क्वेश्चंस होते हैं जो ये सारी चीज़ें होती हैं, जिसमें आपके रेगुलर रिसोर्सेस होते हैं, जिसमें आपके लक्ष्मीकांत, स्पेक्ट्रम, सारी चीज़ें मिला के जो आप पढ़ते हो ना, जिसके लिए परेशान रहते हो MCOK TEST, MCOK TEST, कितने भी मार्क्स ले आओ वो आप 30 क्वेश्चन के लिए कर रहे हो। आप जाके PYQs उठा के देख लो, वहाँ पे जितनी भी चीज़ें आप पढ़ते हो, कुछ भी पढ़ते हो, आप यूपीएससी में जब एग्जाम देने जाओगे ना, 25 टू 30 मैक्स आप श्योर होगे कि हाँ इसमें से ये सही सही है। बाकी नेक्स्ट 60-70 क्वेश्चन जो है वो आपको PYQs बेस्ड पे करने पड़ेंगे, वो मैं आपको बताऊंगा। That is relatively easy, you must know. तो ये 30 क्वेश्चंस की आप तैयारी करते हो, पूरी भीड़ इसी में लगी हुई है। 3-4 स्टेज होते हैं। पहला ये आपका बेसिक है, ये आपके MCOK TEST वाले हैं, ये एडवांस लेवल यूपीएससी है। लोग यहीं पे परेशान रहते हैं इसी MCOK TEST में, ये वो इतने मार्क्स आ रहे हैं, ऐसा आ रहा है, यहाँ कोई जा ही ना रहा, जा ही नहीं रहा। ये 60-70 क्वेश्चन है, इसको टच करना बहुत इंपॉर्टेंट है। जो बार बार क्वालिफाई कर रहे हैं वो इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि वो इसमें स्ट्रांग है। हो सकता है इसमें वीक हो, हो सकता है 60 मार्क्स आ रहे हो, 50 मार्क्स आ रहे हो, लेकिन उनके यूपीएससी में 110 आते हैं क्योंकि वो यहाँ पे मास्टर हैं।
तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिसके 40-50 मार्क्स आ रहे होंगे, लेकिन ज़रूरी नहीं कि आप यूपीएससी नहीं निकाल पाओगे। बहुत सारे ऐसे होंगे 120 है, लेकिन ये भी गारंटी नहीं कि आपका यूपीएससी निकल जाएगा। हाई चांसेस हैं कि आपका बेसिक अच्छा है, सारी चीज़ें अच्छी है, उस पर भी हम बात करेंगे। तो एक चीज़ आप समझो कि सिर्फ 30 क्वेश्चंस आते हैं, रेस्ट 70 क्वेश्चन जो PYQ से आप चीज़ें सीखते हो, किस पैटर्न पे सवाल बनते हैं, क्या-क्या तरीके हैं, किस रैंडमनेस से आते हैं, सारी चीज़ें जो हम PYQs में डिस्कशन, मैं PYQs आप लोगों को कराऊंगा लास्ट 2 साल के, और बहुत अच्छे से कराऊंगा, लाइव ब्रेन स्टॉर्मिंग कराऊंगा, क्योंकि सिर्फ एनालिसिस ज़रूरी नहीं है, सब कुछ ज़रूरी है कि आप उस चीज़ को दिमाग में इंटरनलाइज करो, and that is very very important. तो उन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। और अगर आप लोग नए जुड़ रहे हो तो VIKAS THAKUR UPSC करके telegram channel है, वहाँ पे सारे अपडेट मिलते रहते हैं, कैसे लाइव करेंगे, क्या शेड्यूल है, तो वहाँ से आप चेक कर लीजिएगा। नाउ और MCOK TEST में एक चीज़ और है कि रैंडम क्वेश्चंस बहुत आते हैं। रैंडम क्वेश्चंस इसलिए आते हैं क्योंकि उनको 4000 क्वेश्चंस बनाने होते हैं, ना कि यूपीएससी जैसे 100 क्वेश्चंस। तो जहाँ 4000 क्वेश्चंस बनाना है उसमें वो रैंडम ही पूछेंगे ना, कुछ भी CURRENT AFFAIRS बना है, कुछ भी चींटी मर गई उसके बारे में पूछ लिया 3 स्टेटमेंट बना के, अंट शंट जितने भी चीज़ें जा रहे हैं, तो आप 4000 क्वेश्चंस और यूपीएससी में सिर्फ 100 क्वेश्चंस, तो कितना डिफरेंस है। ये बहुत ज़्यादा डीप चले जाते हैं, सेक्शनल में बहुत ज़्यादा डीप चले जाएंगे। CURRENT AFFAIRS पढ़ रहे हो तो कुछ भी पूछेंगे CURRENT AFFAIRS में, मतलब यूपीएससी थोड़ा सा रैंडम हुआ तो ये सबसे ज़्यादा रैंडम हो गए, ये चीज़। और आपको एक चीज़ ये समझना है कि आफ्टर ए थ्रेशोल्ड, अभी हम थ्रेशोल्ड की बात करेंगे कि मार्क्स बहुत ज़्यादा मैटर नहीं करता। You MCOK TEST के एक थ्रेशोल्ड होना चाहिए, वैसे नहीं कि 10 नंबर आ रहे हैं, 20 नंबर आपके आ रहे हैं, आप सोचो कि यूपीएससी निकल जाएगा, तब तो कहीं ना कहीं स्ट्रक्चरल इश्यूज हैं। आप देखो आपके बेसिक बहुत ज़्यादा गलत हो रहे हैं, तो आप इग्नोर नहीं कर सकते, उसको बोलते हैं इग्नोरेंस, अज्ञानता, कि आपको पता ही नहीं कि आप गलत कर रहे हो। तो उसके बारे में बात नहीं कर रहे, मैं उनके बारे में बात कर रहा हूँ जो सीरियस कैंडिडेट हैं, उसके बाद भी उनके मार्क्स फ्लक्चुएट होते हैं, तो वो सारी चीज़ें हम डिटेल में देखेंगे। एक चीज़ आपको पता होना चाहिए, जो MCOK TEST के MCOK TEST के क्वेश्चंस बनाते हैं वो कौन बनाते हैं, कौन है वो लोग? वो आप जैसे ही लोग हैं, वो बहुत ही रिसर्च वाले लोग नहीं होते कि वो रिसर्च करते हैं, PYQs देखते हैं, सारी पैटर्न देखते हैं, यहाँ से आ रहा है थीम देखते हैं, ऐसा कुछ नहीं होता। रैंडमली चैट जीपीटी से बना दिया, बहुत सारे टेस्ट सीरीज़ हैं, रैंडमली चैट जीपीटी से बोला एआई से कि आप 10 क्वेश्चन बना दो इस पर, वो बना के दे देगा, वही कॉपी पेस्ट मार देते हैं। तो आप ये सोचो MCOK TEST बना कौन रहा है। हम जितने इमोशंस के साथ MCOK TEST को लेते हैं, एक्चुअली रियलिटी यहाँ कुछ अलग है, यहाँ इमोशन नहीं चल रहा है, यहाँ रैंडमनेस चल रही है और हम फंस जा रहे हैं। हमारी जो एनर्जी है वो MCOK TEST के तरफ अट्रैक्ट हो रही है और इसको हम स्किप कर दे रहे हैं। पहली चीज़, फ्लक्चुएशन इन मार्क्स होता है। किसी किसी में क्या हो रहा है कि आपके, अ, 110 आ रहे हैं, किसी में 80 आ रहे हैं, किसी में 60 आ रहे हैं, किसी में 50 आ रहे हैं, किसी में 70 आ रहे हैं, मतलब बहुत ही फ्लक्चुएशन है। उसके बारे में हम देखेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो आप सबसे पहले यूपीएससी को जान जाओ कि 70 क्वेश्चन जो है वो आप PYQs करोगे ना, वही आपका बेड़ा पार कराएगा। नहीं तो आप कितना भी यहाँ से करके जाओ, कितनी भी सारी चीज़ें पढ़ लो, 200 MCOK TEST लगा लो, सब कंसोलिडेट कर लो, फिर भी 30, उसके बाद आप आके बोलोगे अनप्रेडिक्टेबल सर्विस कमीशन है। नहीं, आपको ये चीज़ें समझना है, यहाँ पे मास्टर बनना है। मैंने हर बारी फॉरेस्ट कट ऑफ क्लियर किया, फॉरेस्ट से भी मेरे बहुत ज़्यादा नंबर ऊपर थे। वो इसलिए नहीं कि मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा मास्टर था, ये मेरा बेसिक ठीक है, मतलब बेसिक ठीक है, बट यहाँ की चीज़ें मैंने इंटरनलाइज की और वो मैं आप लोगों को करवाऊँगा आने वाले दस दिन में, मतलब कई सारे मैं वीडियोस करवा दूंगा और लाइव भी करेंगे ताकि एक डिस्कशन हो, एक इंगेजमेंट बढ़े और वो चीज़ें अच्छे से होने। नहीं तो मैं सुपरफिशियल लेवल पे बता दूं ऐसा करना है वैसा करना है तो वो बहुत आ, काम नहीं करेगा। और यहाँ पे भी रैंडमनेस होती है but based on some trend, कि हमें पता है कि रैंडमनेस कहाँ कहाँ होती है, किस सब्जेक्ट में होती है। पॉलिटी है तो फिक्स्ड एरियाज हैं, थीम मैंने वीडियोस बनाए वहीं से पूछते हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे कंसीडर नहीं होती। ये रिसर्च वाली चीज़ें हैं, ये लोग इतना टाइम नहीं वेस्ट करते कि यहाँ पे जाके रिसर्च करें। तो इन चीज़ों पे बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होना है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि हमें इग्नोर करना है, हम आगे देखेंगे। नाउ यहाँ basic plus common sense, basic questions आएंगे पच्चीस तीस जो आप पढ़ते हो थोड़ा बहुत, और प्लस कॉमन सेंस है जो आप PYQs में करते हो, हंड्रेड क्वेश्चंस आते हैं। आप ये सोचो कि टेन आप लीव करोगे, नाइन्टी अटेम्प्ट करोगे, थर्टी रॉन्ग होंगे, सिक्सटी सही होंगे, स्टिल आपके हंड्रेड मार्क्स आ रहे हैं। तो ये अप्रोच आपको रखनी है। सॉल्व PYQs, अगर आपको लग रहा है कि यहाँ दिक्कतें हो रही हैं, आपको कुछ नहीं आता, PYQs देखो, चेक करो अपने प्रिपरेशन लेवल को, बहुत सारी चीज़ें बनेंगी। बेसिक अगर आप सही कर रहे हो PYQs से तो इसका मतलब बेसिक आपका सही है। जो रैंडम क्वेश्चन है वो नहीं सही कर पा रहे हो तो कहीं ना कहीं आपने चीज़ें इंटरनलाइज नहीं की और उस पर काम करने की ज़रूरत है। वो बहुत ज़रूरत है कि उस चीज़ को आप इंटरनलाइज करो, ब्रेन स्टॉर्मिंग करो, और वो मैं करवाऊँगा। फिर ये भी आप जानो कि ये जो क्वेश्चंस पूछते हैं बेस्ड ऑन ट्रेंड और पैटर्न पे पूछते हैं, उसके बारे में हमने बात कर ली। स्पेशली CURRENT AFFAIRS, यहाँ पे बहुत डीप CURRENT AFFAIRS पूछते हैं, अंदर जाके छोटे इश्यूज होंगे, बहुत डीप चले जाएंगे, चार स्टेटमेंट बना दिए, अरे नहीं पूछते यहाँ पे, कभी नहीं पूछता यूपीएससी में। यूपीएससी में बहुत बेसिक क्वेश्चन आते हैं, अगर पंद्रह पूछ रहे हो तो उसमें से छः सात बहुत बेसिक होंगे। मियावाकी टेक्निक क्या है आपको रिकॉग्नाइज करना है, that is related to the afforestation. लेकिन यहाँ पे क्या मियावाकी टेक्निक है, फिर कैसे होता है, advantages disadvantage, you are wasting your energy. तो छः सात तो बहुत ईजी आते हैं, कॉन्टेक्स्ट अगर आपने पढ़ लिया ना तो बहुत सारे सवाल आपके बन जाएंगे। बाकी छः सात जो CURRENT AFFAIRS में टफ आते हैं ना वो यहाँ भी नहीं होगा और वो आपके किसी मंथली मैगजीन में नहीं होगा क्योंकि वो यहाँ से नहीं उठाते। तो वहाँ क्या काम आएगा, जो आप PYQs करते हो, चीज़ें लर्न करते हो, वहाँ दो ची-, दो तीन क्वेश्चन आपने कर लिया तो आपका काम हो गया। तो ये चीज़ें आप पहले एक बैकग्राउंड समझो MCOK TEST के मार्क्स का, जो पैटर्न कैसे बनता है, क्या रियलिटी है इसकी। नाउ अभी हम अगर वे फॉरवर्ड देखें क्या क्या हम कर सकते हैं, तो पहली चीज़ आपको ये दिमाग में रखना है, ऐसा नहीं कि MCOK TEST इग्नोर ही कर देना है, उसको बिल्कुल ध्यान ही नहीं देना, नहीं। Attempt twenty five to thirty mock test, check your basic. अगर आप MCOK TEST करते हो, लेट्स से आप पॉलिटी करते हो, तो पॉलिटी के कोई रिपीटेटिव MCOK TEST उठाओ और उसमें देखो कि आपके बेसिक गलत हो रहे हैं, फंडामेंटल राइट से गलत हो रहे हैं, डीपीएसपी से गलत हो रहे हैं। अगर गलत हो रहे हैं तो ये आपके लिए रेड फ्लैग है।
आप मिनिमाइज़ करो। देखो हम एलिमिनेट नहीं कर सकते, ऐसे मत सोचना कि आपके बेसिक गलत ही नहीं हो सकते। अभी मैं दूँ, मैंने 20 बारी लक्ष्मीकांत पढ़ी होगी, अभी मैं दूँ, अभी मेरे भी गलत होंगे, मेरे भी मार्क्स आएंगे, तो वो चीज़ें होती रहती हैं, ऐसे कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। लेकिन आप उस चीज़ को मिनिमाइज़ करो, जहाँ 20 हो रहे हैं बेसिक वहाँ 15 करो, फिर 10 करो, 5 करो, एलिमिनेट नहीं कर सकते, zero is nearly impossible, we are humans. तो चेक your basic सबसे पहली चीज़ें। अगर क्वेश्चन रैंडम है और आपके मार्क्स कम आ रहे हैं ना, तो आप मॉक टेस्ट को ब्लेम करो कि कचरा बनाया, कचरा बनाया है, ना कि खुद को ब्लेम करो, अपनी, अपनी जो मेहनत है उसको ब्लेम करो, नहीं, उसके लिए परेशान मत हो। ऐसा नहीं कि आपकी नींद चली जाए। मैं, मुझे पता है कि आपके मार्क्स कम आते हैं, आप सोते नहीं हो रात में, आपको टेंशन होने लगती है, आप पैनिक करने लगते हो, बिल्कुल भी नहीं करना है। पी वाई क्यूज़ के सेक्शन उठा के देख लो उस सब्जेक्ट के, आपका दिमाग सही हो जाएगा। मैं बता रहा हूँ, मैंने पहला टेस्ट दिया था 2019 में, जब मेरे 22 नंबर आए थे। 3 महीने बाद, थ्री एंड हाफ मंथ, मैंने एक ऑल इंडिया टेस्ट दिया था, विजन में मेरी रैंक 1 आई थी, अभी भी पड़ा है वहाँ पे, 127 नंबर थे मेरे। लेकिन उसका मतलब ये नहीं कि रैंक 1 आई उसके बाद एक महीने एग्जाम था तो मेरे सब में रैंक 1 आई, नहीं, फिर भी 60 नंबर 70 नंबर आते थे। तब क्या मैं बताऊँ, लेकिन एक चीज़ क्लियर था कि पी वाई क्यूज़ पे मैंने होल्ड बना लिया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ें आप समझो ना। एक चीज़ और है कि don't worry about the marks after threshold. अगर आपकी 40, 50 या 60 जो बेसिक वाली चीज़ें हैं, if you are not making multiple wrong, बहुत ज़्यादा ऐसे रॉन्ग नहीं हो रहे बेसिक चीज़ों में, then it's okay, then it's fine, then go ahead. वो रैंडम क्वेश्चन जो बना रहे CURRENT AFFAIRS के कचरा, अगर वो आपके सारे गलत हो रहे हैं ना, कोई बात नहीं, वहाँ से सीख लो, उसके हाईलाइट कर लो, नेक्स्ट टाइम आएगा कुछ फैक्चुअल चीज़ें हैं देख लिया, ठीक है। वहाँ से सवाल नहीं आ रहा है, सवाल रैंडम आएगा और वो ट्रेंड पे आता है, वो आप पी वाई क्यू से कर लोगे। बेसिक आपको चेक करना है। Do P Y Q train your mind, see algorithm कैसा होता है, सी एलिमिनेशन कैसे चलता है, सी कैसे आप ब्रेन स्टॉर्मिंग कर सकते हो। आप देखो 2023 के मैं आपको जब करवाऊंगा तो आपको मैं बताऊंगा कितना आप कॉमन सेंस से सवाल कर सकते हो। Common sense is very important, ये कोई एलिमिनेशन नहीं है, ये कॉमन सेंस है। आप वहाँ आपका प्रेजेंस ऑफ माइंड कैसा, आप कैसे सोचते हो, क्यों कह रहा है none of uses sea water, तो आप सोचो यार ऐसा कैसे हो सकता है, कोई एक बाल्टी पानी यूज़ कर लिया तो वो गलत हो गया स्टेटमेंट, एग्जामिनर के लिए गलत हो गया वो, तो एग्जामिनर कभी उसको एक्सेप्ट नहीं करेगा। छोटी छोटी चीज़ें कि जो ये गैस निकलती है इसको हम कहाँ, अ, मतलब, एक तरीके से स्टोर करके रख सकते हैं, जो डिस्कशन होता है किस किस चीज़ों में डिस्कशन, वो डिस्कशन के बारे में बात कर रहा है। डिस्कशन, डिस्कशन किसी भी चीज़ की किया जा सकता है, वो कैसे गलत हो सकता है। तो छोटी-छोटी चीज़ें मैं आपको समझाऊंगा, बताऊंगा, एक-एक चीज़ें जहां काम करेंगी जहां नहीं करेंगी वहां भी बताऊंगा, बट it's okay, तब भी आपके 110 नंबर आराम से बन जाएंगे। You have to follow the process, वो सारी चीज़ें हम पी वाई क्यू से करेंगे। And don't fall in crowd mentality कि इनके 120 आ रहे हैं, उनके 130 आ रहे हैं, आपके 60 आ रहे हैं, आप सोच रहे हो अरे यार ये लोग तो पहली बार चीटिंग कर लेते हैं, और जिसके आ भी रहे हैं it's okay. इसका मतलब ये है कि उसका जो ओरिएंटेशन है वो उसी इंस्टीट्यूट के है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं विजन की पढ़ रहा हूँ, मंथली मैगजीन, विजन की सारी चीज़ें लगा रहा हूँ, हाई चांसेस है मेरे अच्छे मार्क्स आ जाएंगे विजन में।
बट ऐसे ज़रूरी नहीं है कि यूपीएससी में मेरे हाई मार्क्स आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ 70 है, वेटेज देखो ये 30% है, ये सब कुछ 30% है। यहाँ आप टॉपर बन रहे हो, यहाँ, यहाँ टॉपर बन रहे हो, यहाँ नहीं, यहाँ वो टॉपर बन रहे हैं जो PYQs कर रहे हैं, जो एनालाइज कर रहे हैं, सिर्फ सॉल्यूशन नहीं पढ़ना है, एनालाइज करना है। And don't prepare like mock test mentality कि MCOK TEST में CURRENT AFFAIRS ऐसे पूछा, फिर आप गए उस कोचिंग इंस्टीट्यूट का CURRENT AFFAIRS पढ़ने लगे, फिर उसमें डिटेल में दिया, फिर वो डिटेल में सब कुछ हाईलाइट कर लिया, सब कुछ रिवाइज कर रहे हो, सब कुछ पढ़े जा रहे हो, पूरा दिमाग एकदम भरे ले रहे हो, और ये सारी चीज़ें कचरा है, उसका कोई यूज़ नहीं, क्योंकि आपको पता ही नहीं PYQs में ऐसी चीज़ें आ ही नहीं रही, आपको पता ही नहीं है, आप सिर्फ MCOK TEST के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हो कि MCOK TEST में ऐसे पूछा था तो मुझे ये सारी चीज़ें कवर कर लेनी, जो कि बहुत ही गलत मेंटालिटी है, बहुत ज़्यादा गलत मेंटालिटी है। इसको दिमाग में बिठा के रख लो कि वो चीज़ें आपको नहीं करनी, नहीं आपकी पूरी प्रिपरेशन उस कोचिंग इंस्टीट्यूट के MCOK TEST के तरफ झुक जाएगी। मैं बार बार कह रहा हूँ MCOK TEST को जस्ट MCOK TEST लो यार, उससे टाइम मैनेजमेंट देखो कि आपका हो रहा है, आप अटेम्प्ट कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, आपके बेसिक गलत हो रहे हैं या नहीं हो रहे, कंसोलिडेट करो, अपनी स्टैटिक कंसोलिडेट करो, उसके मार्क्स पे मत जाओ, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं बता रहा हूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस बेसिक गलतियाँ ना हों आपके। तो उस मेंटालिटी में नहीं जाना कि आपकी पूरी तैयारी MCOK TEST का हो जाए, आप सब कुछ यहाँ सीखे हो, यही सारी जाके आप यूपीएससी में अप्लाई कर रहे हो कि अरे ऐसे क्वेश्चन होते हैं। और एक चीज़ और होता है ना कि MCOK TEST में क्या होता है, बहुत ही माइन्यूट माइन्यूट मिस्टेक्स होते हैं, छोटे-छोटे ऐसे मिस्टेक होते हैं, तो आपका दिमाग शक्की टाइप हो जाता है। जब आप यूपीएससी का एग्जाम देने जाते हो ना, तो सिंपल स्टेटमेंट में आप शक करने लगते हो, ओवर थिंक करने लगते हो और उसको गलत करके आते हो। तो ये चीज़ें आपको अवॉइड करना है, इसीलिए MCOK TEST को अलग रखना है, यूपीएससी को जो PYQs question है, यूपीएससी क्वेश्चन, इसको अलग रखना है, इसकी मेंटालिटी में ट्रेंड होना है, यहाँ पे सिर्फ चेक करना है, यहाँ पे कोई मेंटालिटी नहीं सेट करनी है, और ना यहाँ के मार्क्स पे बहुत ज़्यादा डरना है और बहुत ज़्यादा खुश होना है। ये चीज़ ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। PYQs करिए, एनालाइज करिए, थीम देखिए, डिकोड करिए, ब्रेन स्टॉर्मिंग करिए, देखिए कैसे रॉन्ग स्टेटमेंट बनाते हो, सारी चीज़ें हम देखेंगे। दो ही साल में तो बहुत सारी चीज़ें आपको सीखने को मिल जाएगा, लेकिन ये बहुत ही डेंजरस है, यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। आप क्राउड में फंस जाते हो, मैं बता रहा हूँ ना, बेसिक फिर थोड़ा सा आगे, and this is like qualification. ये MCOK TEST वाला एरिया है, लोग यहीं पे, भीड़ पूरी यहाँ है, सब कुछ यहाँ है, बहुत कम लोग हैं जो इस यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ टच कर लेते हैं एंड they are qualifying. तो आपको यहाँ जाना है, मैं आपको यहाँ से यहाँ ले जाऊँगा, यहाँ से यहाँ, यहाँ तक आपको खुद से तैयारी करनी है, जो कि आप रिवाइज करो। तो रिवाइज और बेसिक, सी the themes और PYQs देखो, वैसे ही करना है। तो MCOK TEST के मार्क्स पे मत जाओ, आपका कंपटीशन आपके दोस्तों से नहीं है, आपका कंपटीशन आपके आसपास वालों से नहीं है, किसके कितने भी मार्क्स आए डजेंट मैटर, हर साल ऐसे ही होता है, आप उसके लिए परेशान नहीं हो जा हो सकते। आपकी यूनिक चीज़ें हैं, आप PYQs पे ज़्यादा फोकस करो, आप बोलो ठीक है मैदान में आओ वहाँ देख लेंगे, क्योंकि आप उन चीज़ों के लिए ट्रेंड हो जो एक्चुअली यूपीएससी में आ रहा है, ना कि कचरे वाली चीज़ों के लिए। MCOK TEST का कंपटीशन नहीं चल रहा है, यूपीएससी MCOK TEST जैसे क्वेश्चन नहीं बना रही, यूपीएससी किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट का उठा के, अ, रिसोर्स वहाँ से नहीं बना रही क्वेश्चंस। कोचिंग इंस्टीट्यूट जस्ट प्रैक्टिस के लिए, उसको प्रैक्टिस के लिए यूज़ करो, उसमें परेशान मत हो।
बेसिक अपनी चीज़ें एनालाइज करो, बाकी you have to trend जो यूपीएससी में क्वेश्चंस आते हैं उस हिसाब से मेंटालिटी रखनी है। तो बिल्कुल परेशान नहीं होना, MCOK TEST से बहुत ज़्यादा फ़र्क मतलब उसके मार्क्स से पड़ता नहीं है। उसको एक थ्रेशोल्ड के बाद अगर वेरिएशन हो रहा है it's okay, marks ही मत देखो, बस आप सीखो, सीखने पे फोकस करो। Do PYQs easily are going to qualify. जो सारी चीज़ें हैं, पैसेजेस हैं और जो PYQs की चीज़ें हैं, बढ़िया मैं कराऊंगा, आप खुश हो जाओगे, ये मेरी गारंटी है। तो अभी उसके लिए परेशान मत हो। और जल्दी हम शुरू करेंगे, अभी यूट्यूब पे ही लाइव करेंगे, अभी शेड्यूल करेंगे, परसों नरसों का एक सेशन रखेंगे और सारे लोग मिल के करेंगे। तो don't worry, आप लोग स्टडी करते रहिए, बेसिक करते रहिए, कोई इश्यूज़ है आप मुझे बताइए और परेशान बिल्कुल मत होइए। दो महीने इनफ टाइम है, आप आराम से कर लोगे। MCOK TEST thirty max, PYQs ज़्यादा, PYQs ज़्यादा करना है एंड कोई ऐसे डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं है। तो बिल्कुल इन सब चीज़ों में मत घबराओ, मैं अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, परेशान होने वाली बात नहीं है। तो see you in the next session, till then take care, शुभ रात्रि।